यह कहानी प्राचीन काल की है, जब तीन बुद्ध अपने शिष्यों के साथ एक गाँव में निवास कर रहे थे। बुद्ध के शिष्यगण अपने गुरु के सानिध्य में आध्यात्मिक ज्ञान प्राप्त कर रहे थे और जीवन के गूढ़ रहस्यों को समझने की कोशिश कर रहे थे। गाँव के लोग भी इन बुद्धों से प्रभावित थे और अक्सर उनके पास अपनी समस्याओं और प्रश्नों का समाधान पाने के लिए आते थे। एक दिन बुद्ध के शिष्यों में से एक की अचानक मृत्यु हो गई। यह शिष्य बहुत ही योग्य, निष्ठावान और बुद्ध का प्रिय शिष्य था। उसकी मृत्यु से गाँव वालों के बीच शोक की लहर दौड़ गई। सभी लोग दुखी थे और शोक मना रहे थे। शिष्य के साथ ही शिष्य भी बहुत व्यथित थे। गाँव के लोग शिष्य के अंतिम संस्कार की तैयारी कर रहे थे, लेकिन उस समय एक अजीब घटना घटित हुई। बुद्ध, जो शिष्य के गुरु और मार्गदर्शक थे, न तो दुखी थे, न ही कोई शोक दिखा रहे थे। इसके विपरीत वे मुस्कुरा रहे थे और जैसे किसी उत्सव में सम्मिलित हों, वैसी प्रसन्नता उनके चेहरे पर झलक रही थी। यह दृश्य देखकर गाँव के लोग चकित रह गए। उनके मन में कई सवाल उठने लगे। एक व्यक्ति ने हिम्मत करके बुद्ध से पूछा, गुरुदेव, आपका सबसे प्रिय शिष्य चला गया है। हम सभी शोक मना रहे हैं, लेकिन आप हंस रहे हैं और ऐसा प्रतीत हो रहा है जैसे आप कोई उत्सव मना रहे हैं। क्या आपको उसके जाने का दुख नहीं हो रहा? बुद्ध ने शांत स्वर में उत्तर दिया, तुम लोग जिस मृत्यु को शोक का कारण मान रहे हो, वह वास्तव में जीवन का एक हिस्सा है। जीवन और मृत्यु एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। हम शरीर के चले जाने पर शोक मनाते हैं, लेकिन यह भूल जाते हैं कि आत्मा अमर है, शरीर नश्वर है और यह कभी न कभी समाप्त होना ही है। आत्मा अनंत और शाश्वत है, जिसका कोई अंत नहीं है। जब तुम इस सत्य को समझते हो तो मृत्यु केवल एक परिवर्तन है, न कि किसी प्रकार का अंत। गाँव वालों ने और भी सवाल पूछते हुए कहा, लेकिन गुरुदेव, हम कैसे मृत्यु को उत्सव मान सकते हैं? जो हमारे प्रिय होते हैं, उनके जाने पर तो दिल टूट जाता है। बुद्ध मुस्कुराते हुए बोले, तुम्हारे प्रिय का जाना स्वाभाविक है। जब कोई आता है तो उसे जाना भी होता है। जीवन का नियम यही है। जब हम जन्म का स्वागत हँसी और खुशी के साथ करते हैं तो मृत्यु को भी उसी प्रकार स्वीकार करना चाहिए, क्योंकि मृत्यु नए जीवन का द्वार खोलती है। यह एक चक्र है जिसमें कोई अंत नहीं है। फिर बुद्ध ने समझाया, मेरा यह शिष्य अपने जीवन को पूर्णता के साथ जिया। उसने अपने कर्तव्यों का पालन किया, ज्ञान की खोज की और सत्य को समझा। वह अब अपनी आत्मा की यात्रा में आगे बढ़ चुका है। मैं उसकी मृत्यु पर शोक क्यों मनाऊं, जब यह जानता हूँ कि वह अपने जीवन के उद्देश्य को पूरा कर चुका है। उसके लिए शोक नहीं, बल्कि एक उत्सव होना चाहिए, क्योंकि उसने इस सांसारिक यात्रा को सफलतापूर्वक पूरा किया है।
बुद्ध की इन गूढ़ बातों को सुनकर गांव वालों और शिष्यों के मन में एक नई दृष्टि का उदय हुआ। उन्होंने समझा कि मृत्यु केवल एक शारीरिक परिवर्तन है, आत्मा का नहीं। जीवन और मृत्यु के इस चक्र को समझकर वे सभी शोक से मुक्त हो गए और एक नए दृष्टिकोण से जीवन को देखने लगे। दोस्तों, इस कहानी से यह स्पष्ट होता है कि जीवन और मृत्यु एक ही चक्र के हिस्से हैं। मृत्यु को शोक के रूप में नहीं, बल्कि एक नए जीवन के प्रारंभ के रूप में देखना चाहिए। जब हम मृत्यु की इस सच्चाई को समझ जाते हैं, तो जीवन में किसी भी हानि से डर नहीं लगता। बुद्ध ने यह संदेश दिया कि जीवन का सही अर्थ तभी समझ आता है जब हम मृत्यु को भी उसी शांति और आनंद से स्वीकारते हैं जैसे हम जीवन को स्वीकारते हैं।